आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इलेक्ट्रों अड़ोल टेक एनाई इकल तु 1.5 इंटू 10 पाओ 16 पर मेटर को यहां पर क्या बोल रहा है यहां पर बोल रहा है कि SI जो है एक pure crystal है SI यहां पर एक pure crystal है उसमें जो यहां पर है Atoms की जो density दी गई है वो दी गई है 2.5 इंटू 10 पाओ 28 ठीक है यहां से हमें क्या दी गई है यहां से देखिए है यह number of atoms number of यह दिया गया है number of atoms या फिसको कह सकते है density ठीक है density ठीक है और इसकी value किती है दी गई है 2.5 इंटू 10 पाओ 28 atoms पर मेटर क्यूब ठीक है यह हमें दिया गया है इसमें पेंटावलेंट यह होता है आरसेनिक जो है वो हम लोग 1 PPM कंसेंट्रेशन से इसमें हम लोग डॉप करते है ठीक है 1 PPM का मतलब क्या होता है PPM का मतलब होता है simply PPM equal to होता है part per million ठीक है PPM equal to होता है part per million इसका मतलब 1 in 1 million यानि 10 power 6 क्योंकि 1 million equal to 10 lakh होता है यानि 10 power 6 1 PPM का मतलब होता है 1 in 10 power 6 तो देखिए 10 power 6 10 power 6 atoms में एक arsenic element जो है एक arsenic का atom जो है वो हम लोग डूप कर रहे है तो फिर इतने यह जो है यहाँ पे जो number of atoms दिये गए है इतने number of atoms में टोटल कितने arsenic होंगे यहाँ से हम लोग any key value find कर सकते है any key value कितने हो जाएगी any key value हो जाएगी 2.5 into 10 power 28 divided by 10 power 6 क्योंकि 2.5 into 10 power 28 यह total number of atoms है और 10 power 6 atom में एक हम लोग arsenic atom डूप कर रहे है इसका मतलब कि number of electrons carriers यहाँ पर हम लोग देख सकते है जो हमारा extrinsic carrier होगा उसकी value क्या हो जाएगी 2.5 into 10 power 28 divided by 10 power 6 तो यहाँ से हमें extrinsic carrier मिल जाएगे जिसकी value क्या जाएगी 2.5 into 10 power 22 atom per meter cube ठीक है atoms per meter cube अब देखे गाई यहाँ से यहाँ पर हम लोग को nE की value जो है वो मिल चुकी है ठीक है nE की value हमें यहाँ पर मिल चुकी है और हमें क्या find करना है अब number of holes find करना है यानि holes के concentration find करना है electrons की concentration हम लोग को मिल चुकी है तो extrinsic semiconductor के लिए जिसमें doping होती है उसके लिए mass action loss से हम लोग लिख सकते है nE into NH की जो value होती है वो intrinsic concentration इसके square के बराबर होता है nE into NH यानि concentration of electrons into concentration of hole इसकी जो value होती है वो intrinsic concentration के square के बराबर होती है और intrinsic concentration जो है वो यहाँ पर हमें दिया हुए है 1.5 into 10 power 16 ठेक है तो यहाँ सम्दोर लिख सकते है nE की value हमें पता है 2.5 into 10 power 22 into NH की value हमें find करना है और nE का square यानि 1.5 into 10 power 16 का square तो यहाँ से दिखे हमें मिल जाएगा यहाँ से हमें NH की value मिल जाती है यह हो जाएगा 15 into 15 into 2.25 into 10 power 32 divided by यह हो जाएगा 2.5 into 10 power 22 यह देखे 2.5 है और यह 2.25 है अगर डिवाइट करते हैं तो यह हो जाएगा 0.9 तो NH की value हमें आजए मिल जाती है 0.9 into 10 power 10 यह फिर इसको लिखा जा सकता है 9 into 10 power 9 ठेक है गाईज यह जो है यह hole का concentration है question हम से क्या बोल रहा है question हम से क्या बोल रहा है हम से कि calculate the new concentration of electrons and holes ठेक है electrons and holes का new concentration बदाना है तो यह जो है electrons का new concentration है 2.5 into 10 power 22 ओके और यह जो है holes का new concentration है 9 into 10 power 9 वो कोई question समझ में आया होगा Thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोड करे doubt net आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर 322 आप यहूए है